हेलो स्टूडेंट्स, मैं निखिल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के online Batch में। आज से आपके छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन की क्लासेस शुरू हो रही है। देखिए, इस कोर्स से रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन पहले ही यूट्यूब पर एक वीडियो बना करके आप लोगों को प्रोवाइड करा दिया गया था कि इस कोर्स में कौन-कौन से टॉपिक कवर होंगे, किस प्रकार से वीडियोस प्रोवाइड होंगे, पर डे कितने वीडियो प्रोवाइड होंगे, वीडियो का टाइम ड्यूरेशन क्या रहेगा। ये सारा इन्फॉर्मेशन पहले ही जब आपका Registration शुरू हुआ था इस ऑनलाइन कोर्स का, उसी समय यूट्यूब पर एक वीडियो अपलोड करके सारा जानकारी आपको प्रोवाइड करा दिया गया था। जिस भी स्टूडेंट ने Registration कराया है वो ध्यान दीजिएगा, CGPSC e-pathshala के Mobile App में नीचे की तरफ एक बैच सेक्शन बना हुआ है। उस बैच सेक्शन में क्लिक करेंगे तो जिन्होंने भी Registration कराया है उन्हें उस बैच में ऐड किया गया है। उस बैच, बैच में आने वाले समय में धीरे-धीरे थोड़े बहुत इंफॉर्मेशन उसमें शेयर होंगे और साथ ही साथ जो आप डेली बेसिस पे वीडियो देख करके आप नोट्स बनाएंगे, उस नोट्स को भी आपको उस बैच के असाइनमेंट सेक्शन में सबमिट करना है। ठीक है, तो जितने भी रजिस्टर्ड मेंबर है सभी को उसमें ऐड करके रखा गया है। और साथ ही साथ आपका जो वीडियो से रिलेटेड एक इंफॉर्मेशन वीडियो, कोर्स से रिलेटेड एक इंफॉर्मेशन वीडियो भी अपलोड किया गया है, वो भी आपको इस बैच सेक्शन में देखने के लिए मिल जाएगा। उस वीडियो को जाकर के अच्छे से देखिएगा और समझिएगा। इस लेक्चर वन वीडियो को देखने से पहले उस बेसिक इंफॉर्मेशन वीडियो को जाकर के देख लीजिए। उसमें आपको बताया गया है कि आप वीडियो को किस प्रकार से एक्सेस कर सकते हैं, वीडियोस में आपको क्या-क्या फीचर्स दिया जा रहा है, वीडियो की स्पीड को आप किस प्रकार से कंट्रोल कर सकते हैं, वीडियो की क्वालिटी को आप किस प्रकार से इंप्रूव कर सकते हैं, वीडियो को आप ऑफलाइन डाउनलोड करके कैसे एक्सेस कर सकते हैं, ये सारा इंफॉर्मेशन आपको अपलोड करके जानकारी दे दी गई है। इस वीडियो से पहले एक वीडियो अपलोड किया गया है, उसे जाकर के पहले देखिए, तभी आप जो है वीडियो को अच्छी तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। दूसरा चीज एक ध्यान दीजिएगा कि क्लास में ना किसी प्रकार का बेईमानी मत कीजिएगा। इस Mobile App में ऑलरेडी ऐसा फीचर्स अपलोड किया गया है कि अगर आप किसी भी थर्ड पार्टी ऐप से स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने की कोशिश करेंगे या स्क्रीन शेयर करने की कोशिश करेंगे तो आप ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाएंगे। ठीक है, आपकी स्क्रीन पर एक मैसेज शो हो जाएगा और उसे मैं भी रिमूव नहीं कर सकता। ठीक है, वैसे तो रिमूव करने के लिए अगर ज्यादा बड़ी गलती नहीं रही तो कुछ दो से तीन दिन का समय लगता है उस ब्लॉक को हटाने के लिए, लेकिन अगर आपको ऐप ने परमानेंटली ब्लॉक कर दिया तो उसके जवाबदार आप खुद होंगे। ठीक है, एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में लॉगिन करने का कोशिश या किसी के साथ शेयर करने का कोशिश, अगर ऐसे गलती आप करेंगे तो आपको ऐप परमानेंटली ब्लॉक कर देगा। ठीक है, तो ये बेईमानी करने से बचिएगा। ठीक, तो आज हम शुरू करते हैं हमारा लेक्चर वन, छत्तीसगढ़ में तैंतीस जिलों की स्थिति। हमारे छत्तीसगढ़ में वर्तमान में जिलों की संख्या कितनी हो गई है? तैंतीस। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा तैंतीसवां जिला घोषित किया गया आपका खैरागढ़, छुई खदान, गंडई। तो हम वो पूरा तैंतीस जिलों की स्थिति को समझेंगे, एक मैप बनाएंगे, उस मैप में छत्तीसगढ़ के तैंतीस जिलों को दर्शाएंगे। काफी इंपॉर्टेंट लेक्चर है, ध्यान समझते हुए चलिएगा। ये लेक्चर वन ही आगे आपके पूरे के पूरे सिलेबस का एक बेस बनेगा, जिसको छत्तीसगढ़ का मैप बना करके उसके सभी जिलों को दर्शाना आ गया, यकीन मानिए उनका फिफ्टी परसेंट सिलेबस वहीं कवर हो जाता है।
सबसे पहले आपको मैप बनाना सीखना पड़ेगा, फिर एक खाली मैप को, एक छत्तीसगढ़ का केवल आउटलाइन देख करके आपको इमेजिन करना पड़ेगा कि आप उंगली रख करके बता सके कि कौन सा जिला किस स्थान पर है। ठीक है, तो मैप को बहुत प्रैक्टिस कीजिएगा। ये लेक्चर वन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें जो भी हम आज के क्लास में देखेंगे उसे बार-बार प्रैक्टिस कीजिएगा। अगर आपको छत्तीसगढ़ के जिला, छत्तीसगढ़ का मैप बना के उसमें जिलों को दर्शाना आ गया तो आपका 50% सिलेबस वहीं कवर हो जाता है। आगे केवल आपको कुछ बेसिक पढ़ने रहते हैं, लेकिन जब तक जिलों का लोकेशन आपका पता नहीं रहेगा तब तक आगे आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। ना ही छत्तीसगढ़ का इतिहास समझ में आएगा, ना ही जनजाति, ना ही लोक कला, ना ही संस्कृति, ना ही मिट्टी, ना ही कृषि, कुछ समझ में नहीं आएगा। इसलिए बता रहा हूं कि पहले छत्तीसगढ़ के मैप को अच्छे से बनाने का प्रैक्टिस कीजिएगा। कोरा पन्ना वाला कॉपी लेना है, केवल पेज में नहीं बनाना है। एक कॉपी खरीद लीजिए जो कोरा पन्ना वाली कॉपी हो, 100 पेज की कॉपी खरीद लीजिए और उसमें प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए लेक्चर वन, छत्तीसगढ़ में 33 जिलों की स्थिति। सबसे पहले कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन से हम शुरू करते हैं। जैसे कि हमारा जो छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ का भौगोलिक क्षेत्रफल है आपका एक पैंतीस एक चौरानवे वर्ग किलोमीटर। ठीक है, एक लाख पैंतीस हजार एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर। कुछ पुस्तकों में आपको ये एक पैंतीस एक चौरानवे के जगह एक पैंतीस एक पंचानवे लिखा हुआ मिलेगा, एक पैंतीस एक इक्यानवे लिखा हुआ मिलेगा, एक पैंतीस एक अंठानवे लिखा हुआ मिलेगा। तो ये लास्ट का डिजिट हमेशा चेंज होता है, उसके लिए टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। बस यहां तो इसे याद रखिए आप, एक पैंतीस एक चौरानवे वर्ग किलोमीटर छत्तीसगढ़ का भौगोलिक क्षेत्रफल है। ठीक है, छत्तीसगढ़ का भौगोलिक क्षेत्रफल यानी कि जो आपका लैंड एरिया, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये जो छत्तीसगढ़ का जो लैंड एरिया है, ठीक है, ये एरिया, ये पूरा का पूरा जो एरिया है ये है आपका एक पैंतीस एक चौरानवे वर्ग किलोमीटर, जो कि छत्तीसगढ़ के, जो कि आपका भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का, ये हमारा इंडिया है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 4.11% एरिया कवर करता है। जो हमारा इतना बुरा भारत का जो विस्तार है उसके 4.11% में हमारा छत्तीसगढ़ है। ठीक है, और क्षेत्रफल के आधार पर हमारा छत्तीसगढ़ देश का नौवां बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल के आधार पर हमारा छत्तीसगढ़ देश का नौवां बड़ा राज्य है। ठीक, देखिए पढ़ने के लिए एकदम बेसिक लगता है, लेकिन जब कभी भी एग्जाम में इससे क्वेश्चन आता है ना, कथन आधारित प्रश्न में एक आधी सेंटेंस डाल देता है। ठीक है, हमारा छत्तीसगढ़ जो है ये एक भू आवेष्टित राज्य है। भू आवेष्टित राज्य का मतलब, भू आवेष्टित राज्य मतलब लैंड लॉक्ड है। ठीक है, एक आपका लैंड लॉक्ड स्टेट है। लैंड लॉक्ड स्टेट का मतलब क्या होता है समझिएगा। लैंड लॉक्ड स्टेट का मतलब ऐसा राज्य जिसकी सीमा न तो किसी दूसरे देश की सीमा को स्पर्श करती है और न ही समुद्री सीमा को स्पर्श करती है। ध्यान समझिएगा, लैंड लॉक्ड यानी कि भू आवेष्टित, ये वर्ड को समझिएगा, भू आवेष्टित लैंड लॉक्ड। अभी हम राज्य की परिप्रेक्ष्य बात कर रहे हैं। हमारा छत्तीसगढ़ एक भू आवेष्टित राज्य है। भू आवेष्टित राज्य का मतलब ऐसा राज्य जिसकी सीमा, जिसकी भौगोलिक सीमा न तो किसी दूसरे देश के साथ सीमा साझा करेगी और ना ही समुद्री सीमा को स्पर्श करेगी, तो ऐसे राज्य को आपका भू आवेष्टित राज्य कहा जाता है। ठीक, अब जैसे कि हमारा छत्तीसगढ़ देख लीजिए, हमारा छत्तीसगढ़ की सीमा ना तो किसी समुद्र के साथ सीमा साझा करती है और ना ही किसी दूसरे देश के साथ सीमा साझा करती है। इसका मतलब क्या है, हमारा छत्तीसगढ़ एक भू आवेष्टित राज्य है। जैसे कि अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश की सीमा ये जो है आपके समुद्र को स्पर्श कर रही है, कर्नाटक की सीमा समुद्र को स्पर्श कर रही है, आपका महाराष्ट्र की सीमा समुद्र को स्पर्श कर रही है, तो ये आपके भू आवेष्टित राज्य नहीं है। जैसे कि आपका यहां पे गुजरात, गुजरात की सीमा समुद्र को भी स्पर्श कर रही है, पाकिस्तान के साथ भी सीमा बना रही है, यानी कि ये ऐसा राज्य है जिसकी सीमा दूसरे देश को भी स्पर्श कर रही है और समुद्र की सीमा को भी स्पर्श कर रही है। ठीक है, राजस्थान, इसकी सीमा पाकिस्तान को स्पर्श कर रही है, तो ये लैंडलॉक्ड स्टेट नहीं है। लैंडलॉक्ड स्टेट जिसकी सीमा ना तो समुद्र के साथ सीमा साझा करेगी और ना ही किसी दूसरे देश के साथ सीमा साझा करेगी। ऐसे स्टेट कौन कौन से है? एक आपका छत्तीसगढ़ हो गया, ये आपका मध्य प्रदेश हो गया, यहां पर हरियाणा हो गया, तेलंगाना हो गया, ये सभी के सभी आपके लैंडलॉक्ड स्टेट है। ठीक, तो जो हमारा छत्तीसगढ़ है, हमारा छत्तीसगढ़ आपका एक भू आवेष्टित राज्य है। ठीक, भू आवेष्टित, भू आवेष्टित राज्य है। ठीक, इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझिएगा। कथन आधारित प्रश्न कैसे बनेगा कि हमारा जो आपका छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ भौगोलिक क्षेत्रफल है आपका एक पैंतीस एक चौरानवे वर्ग किलोमीटर। छत्तीसगढ़ क्षेत्रफल के आधार पर देश का नौवां बड़ा राज्य है। छत्तीसगढ़ भारत के क्षेत्रफल का 2.11% एरिया कवर करता है और छत्तीसगढ़ एक भू आवेष्टित राज्य है। चारों स्टेटमेंट सुने, लेकिन ध्यान दीजिएगा, मैं तीसरा स्टेटमेंट क्या कहा कि छत्तीसगढ़ भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 2.11% यानी कि 2.11% एरिया कवर करता है, यानी कि ये कथन होगा गलत। ठीक, यहां पर कितना कवर कर रहा है, 4.11। तो स्टेटमेंट में यहां पे आपका 2.11 दे देगा या 3.11 दे देगा और ये दोनों कथन आपके गलत होंगे। तो ऐसे जो है बारीकी के साथ क्वेश्चन को ध्यान देना है। ठीक है, लास्ट का तो आपका 11 है, लेकिन 2.11 है, 3.11 है कि 4.11 है, इस पर आपको ध्यान देना है। एकदम माइनर सा चेंज कर देगा और हमको लगता है कि हमने पूरे क्वेश्चन सही अटेम्प्ट करके आए। ठीक, अब देखिए नेक्स्ट हम देखते हैं संभाग। अब इस संभाग क्या होता है ये समझ लीजिए। बहुत सारे जिलों को मिलाकर के बनता है एक संभाग, संभाग को मिलाकर के बनता है आपका राज्य, और राज्यों को मिलाकर के बनता है देश। मैं ज्यादा डिटेल पे नहीं जाऊंगा। ठीक है, संभाग का कॉन्सेप्ट क्या है ये समझ लीजिए। संभाग आपका बहुत सारे जिलों को मिलाकर के, 4 5 6 जिलों को मिलाकर के एक संभाग बनता है, यानी कि डिवीजन बनता है। बहुत सारे संभाग या डिवीजन को मिलाकर के आपका एक राज्य बनता है और राज्यों को मिलाकर के एक देश बनता है। छत्तीसगढ़ में संभाग की संख्या है आपकी 5। ठीक है, छत्तीसगढ़ में संभाग की संख्या है कितनी, 5। और ये 5 संभाग कौन कौन से है इस पर हम एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। ठीक, ध्यान से समझते हुए चलिएगा। देखिए सबसे पहले यहां पे मैं छत्तीसगढ़ का एक मैप बना रहा हूं, उस मैप पे ध्यान दीजिएगा। ठीक, छत्तीसगढ़ का मैप मैं जिस प्रकार से बनाऊंगा उसी प्रकार से आपके कॉपी में ड्रॉ होना चाहिए। जो पुस्तकों में जो मैप दिया रहता है या जो इंटरनेट में जो आपका छत्तीसगढ़ का मैप दर्शाया जाता है, वैसे मैप बनाने, बना करके उसे प्रैक्टिस मत कीजिएगा, बहुत हौचपौच है वो, ठीक है, बहुत आड़े टेढ़े लाइन के साथ बना हुआ है, तो वैसा मैप नहीं बनाना है। जिस प्रकार से मैं आपको बता रहा हूं एकदम सीधा और साफ सुथरा मैप से आपको प्रैक्टिस करना है। देखिए ध्यान दीजिएगा, यह है आपका छत्तीसगढ़, ठीक है, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में संभाग की संख्या कितनी है? छत्तीसगढ़ में आपके संभाग की संख्या है टोटल पांच संभाग। अब ये पांच संभाग कौन कौन से हैं, ध्यान समझते हुए चलिएगा। हम रिवर्स ऑर्डर में चलेंगे। जैसे कि ये जो निचला वाला जो हिस्सा है, जो गोल टाइप का आपको हिस्सा दिख रहा है, यहां पे एक हिस्सा उभरा हुआ है, यहां पे एक हिस्सा उभरा हुआ है, ये दोनों उभरे हुए हिस्से को आपस में मिला दीजिए, ठीक है, दोनों उभरे हुए हिस्से को मिला दीजिए। यहां पर जो हिस्सा निकला हुआ है, ठीक है, ये जो उभार है, इस उभार से एक लाइन यहां पर सीधा खींच दीजिए, ठीक है, एक लाइन सीधा खींच दीजिए और यहां पर सेंटर पॉइंट से, ठीक है, ये जो आपका जो बचा हुआ हिस्सा है इसको आप दो भाग में डिवाइड कर दीजिए, ठीक। तो जो नीचे वाला है ये है आपका बस्तर संभाग, ठीक, बस्तर संभाग, बस्तर संभाग। यहां पर है आपका सरगुजा संभाग, सरगुजा संभाग। यह है आपका बिलासपुर संभाग, बिलासपुर संभाग। अभी जो बचा हुआ हिस्सा है इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दीजिए। यह है आपका दुर्ग संभाग, दुर्ग संभाग, और इधर वाला हिस्सा है आपका रायपुर संभाग, ठीक है, रायपुर संभाग। तो छत्तीसगढ़ में संभाग की संख्या कितनी है? छत्तीसगढ़ में संभाग की संख्या है पांच। कौन कौन सा? आपका एक है आपका बस्तर संभाग, दुर्ग संभाग, रायपुर संभाग, बिलासपुर संभाग और सरगुजा संभाग, ठीक, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। देखिए अब कुछ बेसिक जो क्वेश्चन है उस पर हम चर्चा करते हैं। हमारे छत्तीसगढ़ का सबसे पुराना संभाग है आपका रायपुर संभाग। छत्तीसगढ़ का सबसे पुराना, इन पांचों संभागों में से सबसे पुराना संभाग है आपका रायपुर संभाग। इस, इसे संभाग का दर्जा दिया गया था वर्ष आपके अठारह सौ बासठ में, ठीक है। एक वर्ष को याद रखिएगा, आगे आने वाले हम समय में हमको बहुत सारे वर्ष याद रखने हैं। अभी आपको एकदम लिमिटेड थोड़ा थोड़ा करके याद कराऊंगा, उससे ही आप आगे बढ़ेंगे। जरूरत से ज्यादा एक बार में पूरे संभाग के वर्ष को याद करने की कोशिश मत कीजिएगा, ठीक है। हमारे छत्तीसगढ़ का सबसे पुराना संभाग कौन सा है? वो है आपका रायपुर संभाग। रायपुर को संभाग का दर्जा कब मिला, ये कथन आधारित प्रश्न में भी आता है और आपके सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन भी बनता है। तो छत्तीस, छत्तीसगढ़ में जो आपका रायपुर संभाग है, रायपुर को संभाग का दर्जा दिया गया था अठारह सौ बासठ, 1862 में। छत्तीसगढ़ का सबसे नवीनतम संभाग कौन सा है? यह है आपका रायपुर का पड़ोसी दुर्ग। दुर्ग जो है ये आपका छत्तीसगढ़ का इन सभी संभागों में से सबसे नवीन संभाग है, नया संभाग है आपका दुर्ग संभाग। दुर्ग संभाग को संभाग का दर्जा दिया गया आपके वर्ष 2014। ध्यान दीजिएगा, बहुत सारे पुस्तकों में आपका 2013 लिखा हुआ है, लेकिन 2013 नहीं है। उस समय वर्ष 2013 में छत्तीसगढ़ के तत्कालीन मुख्यमंत्री थे आपके डॉक्टर रमन सिंह। डॉक्टर रमन सिंह के द्वारा 15 अगस्त 2013 को दुर्ग को नया संभाग का दर्जा दिए जाने की घोषणा की गई थी। 1 जनवरी 2014 को दुर्ग एक नया संभाग बना। छत्तीसगढ़ ग्रंथ एकेडमी की पुस्तक, जो पीले कलर की पुस्तक आती है, उसमें दुर्ग संभाग वाला चैप्टर ढूंढिएगा। देखिए, शुरू में बताया गया है कि डॉक्टर रमन सिंह ने 15 अगस्त 2013 को संभाग का दर्जा दिया जाने की घोषणा किया था, जबकि ये अस्तित्व में आया 1 जनवरी 2014 को। तो कोई भी पुस्तक उठा करके ये मत बोलिएगा कि सर 2013 है कि 14 है, ग्रंथ एकेडमी की पुस्तक को रेफरेंस लेकर के ही बता रहा हूं, ठीक है। तो ये इसे ध्यान दीजिएगा। सबसे पुराना संभाग रायपुर, सबसे नया संभाग है आपका दुर्ग, ठीक। क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा संभाग, क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा संभाग है आपका बस्तर संभाग, ठीक है। इन पांचों संभागों में से क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा संभाग है आपका बस्तर संभाग, और सबसे छोटा संभाग, सबसे छोटा संभाग है आपका दुर्ग संभाग, ठीक। इतना बेसिक इंफॉर्मेशन आपको अपने कॉपी में नोट करना है। एक आपको मैप बनाना है, उसमें पांचों के पांचों संभाग को दर्शाना है। सबसे पुराना संभाग रायपुर संभाग, कब बना? वर्ष अठारह सौ बासठ में। सबसे नया संभाग दुर्ग संभाग, कब दर्जा दिया गया? वर्ष 2014 में। क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा संभाग बस्तर संभाग, क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा संभाग दुर्ग संभाग, ठीक है। इतना नोट कीजिएगा। अब देखिए, अब हम छत्तीसगढ़ का मैप बना करके छत्तीसगढ़ के 33 जिलों को दर्शाएंगे, ठीक है। छत्तीसगढ़ मैप बना करके छत्तीसगढ़ 33 जिलों को दर्शाएंगे, इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान समझते हुए चलिएगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि छत्तीसगढ़ का जो आपके 28 जिले थे पहले, ठीक है, जो 28 जिले थे वर्ष 2020 तक, उस 28 जिलों को पहले मैप में दर्शाएंगे। फिर जो बाद में आपके 5 अन्य जिले बने उसे हम एक एक करके मैप में काटेंगे, ठीक। बार बार बता रहा हूं, जिस प्रकार से मैप बोर्ड पर बनाया जा रहा है उसी प्रकार से मैप बनाइएगा, ठीक है। आड़ा तिरछा लाइन वाला मैप नहीं बनाना है, ठीक। आड़ा तिरछा मैप, आड़ा तिरछा लाइन वाला मैप मत बनाइएगा। जिस प्रकार से मैप बनाया जा रहा है बोर्ड पर उसी प्रकार से मैप आपको कॉपी में बनाना है, ठीक। देखते हुए चलिए कि लाइन किस प्रकार से काटा जा रहा है, ठीक है। यहां पर ध्यान दीजिएगा, देखिए ये वाले लाइन, ये जो कर्व है जो मैं मोड़ रहा हूं, यहां से जो कर्व मोड़ रहा हूं, इस कर्व पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान समझिएगा। देखिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं इसको, एक मिनट, इस ये काफी ज्यादा बाहर आ गया, इसको थोड़ा सा हम इतना, यहां, ठीक। सबसे पहले हम दुर्ग सॉरी अब बस्तर संभाग के जिलों को काटेंगे। सबसे पहले नीचे से आपके रिवर्स ऑर्डर में चलेंगे, ठीक है। कभी मैप आप बनाएंगे तो इसको रिवर्स ऑर्डर में चलेंगे। तो देखिए ये जो दोनों उभरा हुआ हिस्सा है, ये दोनों उभरे हुए हिस्से को आपस में मिला दीजिए। ये नीचे तरफ वाला क्या हो गया आपका बस्तर संभाग। अब देखिए बस्तर संभाग में सबसे पहले एक लाइन आपको ऐसे आड़ा कर्व लेता हुआ काटना है, ठीक है, और एक लाइन सीधा। बस्तर संभाग को हमने बांट दिया तीन हिस्से में, ठीक। अब इस कर्व से एक लाइन सीधे नीचे ड्रॉप करना है, थोड़ा दूर आगे बढ़ करके दूसरा लाइन नीचे ड्रॉप करना है, ठीक। अब यहां पर एक कर्व और यहां पर एक दूसरा कर्व, ठीक है। किस प्रकार से बना रहा हूं, हाथ पे थोड़ा ध्यान देते हुए चलिए, ठीक। देखिए बस्तर संभाग हमने किस प्रकार से बनाया, यह है आपका बस्तर संभाग, ठीक। बस्तर संभाग, इस बस्तर संभाग को हमने कैसे काटा है, एक ऐसे कर्व वाला लाइन, एक सीधा लाइन, यहां से जो है एक लाइन नीचे ड्रॉप करना है, थोड़ा सा दूर आगे बढ़ के दूसरा लाइन नीचे ड्रॉप करना है, यहां से एक कर्व, यहां से एक कर्व। ये आपके बस्तर संभाग के जिले के जिले को जो है हमने दर्शाया, ठीक। देखिए, ठीक है, देखिए ध्यान समझिएगा, ये है आपका कांकेर, कांकेर, इधर है आपका नारायणपुर, नारायणपुर, ये है आपका बीजापुर, बीजापुर, जो बोलते जा रहा हूं उसे नोट करते हुए चलिएगा अगर दिख नहीं रहा होगा तो। यहां पर है आपका दंतेवाड़ा, दंतेवाड़ा, नीचे तरफ सुकमा, सुकमा, ये है आपका बस्तर और ये है आपका कोंडागांव, ठीक है, कोंडा गांव। ये हो गए आपके बस्तर संभाग के सात जिले, ठीक। जब फिर मैंने बताया था यहां पर जो है ये जो उभरा हुआ हिस्सा है, यहां से एक लाइन सीधा ड्रॉप कीजिएगा और यहां से जो है यहां से इसको बीच से दो कर दीजिए, ठीक। इसको जो है थोड़ा सा ऊपर से इसे ऐसे कर दीजिए, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, ये जो आपका कांकेर है, इस कांकेर के ऊपर, कांकेर के ऊपर एक लाइन सीधा ड्रॉप कीजिए, ठीक है। कांकेर के ऊपर जो है एक लाइन आप सीधा ड्रॉप करेंगे, ठीक। इधर हो गया आपका दुर्ग संभाग और ये इस तरफ हो गया आपका रायपुर संभाग। अब दुर्ग संभाग में देखिए, दुर्ग संभाग में जो है आपका एक लाइन सीधा नीचे ड्रॉप करना है और यहां पर थोड़ा सा ऊपर से एक लाइन खींचना है। यह है आपका कवर्धा, ठीक है, यह है आपका कवर्धा। यहां पर है राजनांदगांव, राजनांदगांव, ठीक। ये जो कवर्धा वाला लाइन है, इस लाइन से हल्का सा नीचे एक लाइन सीधा खींचेंगे और यहां पे एक लाइन खींचेंगे। तो देखिए यहां पर जो आपका ये है, ये है आपका बेमेतरा, बेमेतरा, ये है दुर्ग, और ये है आपका बालोद, ठीक है, बालोद। अब ये जो बेमेतरा है, बेमेतरा से देखिए, बेमेतरा का जो बॉक्स बना हुआ है, इस बॉक्स के सेंटर से थोड़ा नीचे एक लाइन ऐसा कर्व बनाता हुआ खींचेंगे, ठीक है, एक लाइन कर्व बनाता हुआ खींचेंगे और यहां से ये जो आपका जो कर्व बनाया है वहां से एक लाइन हम नीचे ड्रॉप करेंगे, ठीक। ये आपका दुर्ग जिला है, दुर्ग जिले के जो बॉक्स बना हुआ है, बॉक्स से एक लाइन सीधा खींच दीजिए, ध्यान समझते हुए चलिएगा। ये है आपका बलौदा बाजार, ये है दुर्ग, दुर्ग के नीचे है, सॉरी ये है आपका रायपुर, रायपुर, रायपुर के नीचे ये है आपका धमतरी, ठीक है, धमतरी। अब जो रायपुर का बॉक्स बना हुआ है ना, इस बॉक्स के सेंटर से एक लाइन सीधा कर दीजिए, तो ये वाला हिस्सा है आपका महासमुंद, ठीक है, महासमुंद, और नीचे वाला हिस्सा है आपका गरियाबंद, गरियाबंद, ठीक। अब ध्यान समझिएगा, ये जो आपका बलौदा बाजार है, इस बलौदा बाजार के ऊपर यह है आपका बिलासपुर संभाग। अब बिलासपुर संभाग के जितने भी हम लाइन बनाएंगे वो सभी के सभी आपके बलौदा बाजार के ऊपर आके गिरेंगे। कैसे, ध्यान समझिएगा। देखिए सबसे पहले दो कर्व लाइन, सभी के सभी लाइन जो है आपके बलौदा बाजार के ऊपर आएंगे। पहला कर्व लाइन, दूसरा कर्व लाइन, तीसरा सीधा लाइन, ठीक है। ये सभी के सभी आपके बलौदा बाजार के ऊपर आकर के ही गिरेंगे। तो ये हो गया आपका मुंगेली, मुंगेली, ये हो गया आपका बिलासपुर। अब ये जो आपका जो बचा है ना, एक कर्व और एक सीधा, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दीजिए। ऊपर वाला है आपका कोरबा, कोरबा, नीचे वाला है जांजगीर चांपा, और इधर वाला हिस्सा है आपका रायगढ़, ठीक है, रायगढ़। अब देखिए इस बिलासपुर से पृथक होकर के, अलग होकर के एक नया जिला बना था जिसका नाम है आपका गोरेला पेंड्रा मरवाही, छत्तीसगढ़ का 28वां जिला, ठीक। अब जो सीधा लाइन खींचा गया है इसके ऊपर एक अर्धवृत्त बना दीजिए और एक उल्टा समकोण बना दीजिए, ठीक। और ये जो कर्व लाइन आपका खिंचाया हुआ है लास्ट में, इससे थोड़ा सा इधर एक लाइन सीधा ड्रॉप कीजिए, ठीक है। ये हो गया आपका सरगुजा, सरगुजा, ये वाला हिस्सा है आपका जशपुर, जशपुर, ये है आपका बलरामपुर, बलरामपुर, ये है आपका सूरजपुर, सूरजपुर, और ये वाला हिस्सा है आपका कोरिया, ठीक है, कोरिया, ठीक। इतने को आपको अच्छे से बनाना है। तो अभी ये हमने कितने जिलों को दर्शाया, हमने जला, हमने दर्शाया है आपके टोटल 28 जिलों को, ठीक। अब यहां पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, देखिए दूसरे कलर से हम बनाते हैं इसको। पंद्रह, 15 अगस्त 2021 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा चार नए जिले को बनाए, चार नए जिले के बनाए जाने की घोषणा की गई थी। एक है आपका मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, ठीक है। दूसरा है आपका मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, तीसरा है आपका सक्ती और चौथा है आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़, ठीक है। ये चार नए जिले बनाए जाने की घोषणा किया गया था मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। अब इसको हम मैप में काटेंगे। देखिए ये जो आपका कोरिया है ना, इस कोरिया को आप एक बॉक्स में बंद कर दीजिए। तो ये जो बचा हिस्सा, बचा हुआ हिस्सा है ये है आपका मनेन्द्रगढ़, ठीक है। मैं पूरा नाम नहीं लिखूंगा, इसका पूरा लिखिएगा आप मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी, सॉरी मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी और आपका भरतपुर, ये आपका एक जिला बना। दूसरा यहां पर देखिएगा, यहां पर आपका ये जो है राजनांदगांव, राजनांदगांव और इधर है बालोद। ये बालोद का जो बॉक्स बना है उसके सेंटर से एक लाइन सीधा खींच दीजिए, ये है मोहेला मानपुर अंबागढ़ चौकी, मोहेला मानपुर अंबागढ़ चौकी, ठीक है। अब यहां पे ध्यान दीजिए, देखिए यहां पर है आपका रायगढ़, रायगढ़ का निचला हिस्सा को अलग कर दीजिए, ठीक है, रायगढ़ के निचले हिस्से को अलग कर दीजिए। और यहां पर है आपका बलौदा बाजार, ठीक है, बलौदा बाजार। तो जो जांजगीर चांपा का बॉक्स बना है उसके सेंटर से एक लाइन नीचे ड्रॉप कीजिएगा, ठीक है, सेंटर से एक लाइन हमको नीचे ड्रॉप करना है, लेकिन ध्यान दीजिए रायपुर से टच नहीं होना चाहिए। तो ये जो बचा हुआ हिस्सा है ये वाला, ठीक है, ये वाला हिस्सा, ये है आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़, ठीक है, जो नया बना आपका सारंगढ़, सारंगढ़ बिलाईगढ़, ठीक। ये सारंगढ़ बिलाईगढ़ है, इसे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है, सारंगढ़ बिलाईगढ़, ये सारंगढ़ बिलाईगढ़ आपका रायगढ़ और बलौदा बाजार से मिलकर के बना है, ठीक। अब बचा है आपका जांजगीर चांपा, ठीक है, जांजगीर चांपा, ये जांजगीर चांपा से एक लाइन सीधा यहां पे ड्रॉप करना है, ठीक है, एक लाइन ड्रॉप कीजिएगा, ये बना है आपका सक्ती, कौन सा जिला बना है, सक्ती, ठीक। अब देखिए यहां पर एक हमने कवर्धा का लाइन खींचा, ये बेमेतरा का लाइन आया, एक लाइन ऐसे कर दीजिए, ठीक है, एक लाइन आपका कवर्धा के नीचे है, एक लाइन बेमेतरा के नीचे है, अब एक लाइन इधर कर दीजिए, तो यहां बना है आपका खैरागढ़, ठीक है, ध्यान दीजिएगा खैरागढ़। अब ये खैरागढ़ कैसे, ध्यान दीजिए, आपका मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा 16 अप्रैल, 16 अप्रैल 2022 को इस खैरागढ़ को नया जिला बनाए जाने की घोषणा की गई थी और इससे संबंधित अधिसूचना जारी हुआ 18 अप्रैल 18 अप्रैल 2022 को, ठीक है। 18 अप्रैल 2022 को अधिसूचना आया, राजपत्र में एक अधिसूचना प्रकाशित हुआ है आपके इसके दावा आपत्ति से संबंधित, और ये घोषणा किया गया था मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। एक्चुअली क्या है कि इस समय आपका चुनाव हो रहे थे, ठीक है, इस समय जो है आपका चुनाव हो रहा था खैरागढ़ विधानसभा सीट उपचुनाव। खैरागढ़ के जो आपके विधायक थे देवव्रत सिंह, उनका निधन हो गया, जिसके बाद वो सीट खाली हो गई। इस ये जो आपका सीट है ये काफी, इसमें बीजेपी और कांग्रेस में कांटे की टक्कर थी। कांग्रेस के तरफ से जो आपके मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी है, उन्होंने ये प्रस्ताव रखा था कि अगर खैरागढ़ विधानसभा खैरागढ़ विधानसभा सीट में अगर कांग्रेस पार्टी की जीत होगी तो वो खैरागढ़ को एक नया जिला का दर्जा देंगे। हुआ भी यही, 16 अप्रैल 2022 को आपके मतगणना हुए, उस डेट में ही आपके कांग्रेस जीती। 16 अप्रैल 2022 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा घोषणा ही कर दिया गया संध्या के समय इवनिंग में कि खैरागढ़ को जो है एक नया जिला का दर्जा दिया गया। इसका पूरा नाम रखा गया है खैरागढ़ छुई खदान गंडई, ठीक है। पूरा नाम क्या रखा गया है? खैरागढ़, खैरागढ़ छुई खदान, छुई खदान गंडई। ये एक, ये जो है आपके नए जिले का नाम है, ठीक है, ये आपके नए जिले का नाम है खैरा खैरागढ़ छुई खदान गंडई। ये छत्तीसगढ़ का तैंतीसवां जिला, ठीक। और ये जो है आपका अधिसूचना जारी हुआ, सॉरी, इसमें जो है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा 15 अगस्त 2021 को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर घोषणा किया गया था इन चार नए जिले को के सृजन का, ठीक। इसके भी अधिसूचना का डेट हम याद रखेंगे लेकिन बाद में, ठीक है, एक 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 करके चीजों को हम कवर करेंगे। इकट्ठा अगर हम ये सारे चीज को कवर करने जाएंगे तो आप सारे डेट भूल जाएंगे। अभी ये डेट इंपॉर्टेंट है हमारे, हमारे लिए, ठीक है, क्योंकि खैरागढ़ जो है तैंतीसवां जिला बना, ये इसका डेट मेन आप याद रखिए। 16 अप्रैल को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने घोषणा किया। क्यों किया? क्योंकि उसी दिन खैरागढ़ विधानसभा सीट का रिजल्ट आया और दो दिन बाद अधिसूचना जारी हो गई दावा आपत्ति संबंधित। अभी सृजन हुआ नहीं, दावा आपत्ति संबंधित आपका एक अधिसूचना जारी हुआ है, ठीक है। वैसे ही आपका अगर हम देखें तो 15 अगस्त 2021 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने घोषणा किया था। इसका भी अगर आप डेट याद करना चाहे तो देखिए, जो आपका नीचे के जो तीन है इससे संबंधित अधिसूचना आया आपका 20 अक्टूबर, 20 अक्टूबर 2021 को, ठीक है, 20 अक्टूबर 2021 को इससे संबंधित आपका अधिसूचना आया। और जबकि ये जो आपका मनेन्द्रगढ़ है इससे संबंधित अधिसूचना 11 नवंबर को आया, ठीक है, 11 नवंबर 2021 को। बार बार बता रहा हूं, याद कर सकते हैं तो ठीक है, बाकी इनका अभी अधिसूचना वाला डेट याद करने की जरूरत नहीं। मेन याद रखना है आपका खैरागढ़ को।
ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, अच्छे से इसको याद करना है। पूरा मैप काटना आपको आना चाहिए, ठीक है, पूरा का पूरा जो है मैप आपको काटना आना चाहिए, एकदम अच्छे से इसका बार बार प्रैक्टिस कीजिएगा। ये मैप काफी इंपॉर्टेंट है, छत्तीसगढ़ के सभी जिलों को आपको दर्शाना है। ठीक, अब हम देखेंगे छत्तीसगढ़ राज्य के सीमावर्ती राज्य, यानी कि छत्तीसगढ़ के साथ कौन-कौन से जो राज्य है वो सीमा बनाते हैं। ठीक है, ये थोड़ा सा ये पोर्शन मैं इरेज कर रहा हूं, ठीक, उसके बाद कंटिन्यू करते, फिर से आगे कंटिन्यू कर रहे, ध्यान समझिएगा। हम देखेंगे छत्तीसगढ़ के सीमावर्ती राज्य। ये देखिए, ये है आपका राजनांदगांव। राजनांदगांव के सेंटर पॉइंट से एक लाइन सीधा खींच दीजिए, ठीक है, जो बॉक्स बना हुआ है उससे एक लाइन सीधा। ये है जशपुर, जशपुर से एक लाइन आप सीधा खींच देंगे। ऊपर तरफ है बलरामपुर, बलरामपुर के ऊपर एक वी शेप लाइन खींच दीजिए, ऐसा वी शेप बना दीजिए। यहां पर है आपका सुकमा, सुकमा में भी आपके ऑपोजिट वी शेप, एक वी शेप ऊपर एक वी शेप नीचे। और यहां पर है बीजापुर, बीजापुर से एक लाइन ऐसे खींच दीजिए। यहां पर है आपका मध्य प्रदेश, ठीक है, मध्य प्रदेश। दूसरा है ये है आपका महाराष्ट्र, ये है आपका तेलंगाना, ये है आपका आंध्र प्रदेश, इधर है आपका उड़ीसा, ये वाला हिस्सा है आपका झारखंड और ये है आपका उत्तर प्रदेश। तो मध्य प्रदेश एक, महाराष्ट्र दो, तेलंगाना तीन, आंध्र प्रदेश चार, उड़ीसा पांच, झारखंड छह, उत्तर प्रदेश सात। तो छत्तीसगढ़ के साथ कुल सात राज्य सीमा साझा करते हैं, यानी कि छत्तीसगढ़ राज्य की सीमा अपने पड़ोसी सात राज्यों के साथ सीमा बनाती है। ठीक है, अब देखिए थोड़ा ध्यान समझिएगा। अब एक प्रश्न पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ जिन सात राज्यों के साथ सीमा साझा करता है उनमें से क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो देखिए आ, हमने देखा छत्तीसगढ़ क्षेत्रफल के आधार पर नौवां बड़ा राज्य है। तो सबसे पहले नंबर पर आता है आपका राजस्थान, सेकंड नंबर पर आता है मध्य प्रदेश और थर्ड नंबर पर आता है आपका महाराष्ट्र। ये छत्तीसगढ़ के सॉरी ये जो है आपके भारत के टॉप थ्री स्टेट है, ठीक है, टॉप थ्री स्टेट है जो कि क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़े हैं। भारत का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, सेकंड नंबर पर आता है मध्य प्रदेश और थर्ड नंबर पर आता है महाराष्ट्र। तो इन सात राज्यों में से छत्तीसगढ़ के साथ सीमा साझा करने वाले सात राज्यों में से मध्य प्रदेश क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है, ठीक है, क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है आपका मध्य प्रदेश। जबकि इन सात राज्यों में से सबसे छोटा राज्य है क्षेत्रफल के आधार पर झारखंड, ठीक है, सबसे छोटा राज्य, छोटा राज्य है आपका झारखंड। देखिए छत्तीसगढ़ के साथ सीमा साझा करने वाले इन सात राज्यों में से मध्य प्रदेश क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है जो कि छत्तीसगढ़ के साथ सीमा साझा करेगा, जबकि इन सात राज्यों में से झारखंड क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा राज्य है जो कि छत्तीसगढ़ के साथ सीमा साझा करेगा।
ठीक है, छत्तीसगढ़ के साथ सबसे लंबी सीमा कौन बनाता है? ठीक है, यहां पे किलोमीटर की बात हो रही है। तो देखिए यहां पे जशपुर से लेकर के जशपुर, रायगढ़, महासमुंद, गरियाबंद, यहां पे आपका धमतरी, कोंडागांव, बस्तर, पूरा का पूरा ये सुकमा, यहां तक उड़ीसा, छत्तीसगढ़ के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला राज्य है आपका उड़ीसा। ठीक है, छत्तीसगढ़ के साथ सबसे लंबी, सबसे लंबी सीमा बनाता है आपका उड़ीसा। ठीक, जबकि छत्तीसगढ़ के साथ सबसे छोटी सीमा बनाता है आंध्र प्रदेश। ठीक है, केवल थोड़े से हिस्से में जुड़ा हुआ है, वो भी आपके सुकमा में। सबसे छोटी सीमा बनाने वाला राज्य है आपका आंध्र प्रदेश। ठीक, तो क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य मध्य प्रदेश, क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा राज्य झारखंड, छत्तीसगढ़ के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला राज्य उड़ीसा, छत्तीसगढ़ के साथ सबसे छोटी सीमा बनाने वाला राज्य आपका आंध्र प्रदेश। ठीक है, अब देखिए, अब प्रश्न पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ के जो आपके जो सीमावर्ती राज्य है, सीमावर्ती राज्य, ये छत्तीसगढ़ के किन किन जिलों, कितने जिलों के साथ सीमा बनाते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं आपका मध्य प्रदेश। देखिए ये जो मध्य प्रदेश है, ये मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के कितने जिलों के साथ सीमा साझा कर रहा है। तो हमने देखिए यहां पर राजनांदगांव से खींचा था, राजनांदगांव के सेंटर से, तो राजनांदगांव एक, खैरागढ़ दो, कवर्धा तीन, मुंगेली चार, गोरेला पेंड्रा मरवाही पांच, मनेन्द्रगढ़ छह, कोरिया सात, सूरजपुर आठ, और देखिए यहां पर आपका यहां से यूपी का सीमा लग रहा है, मतलब इधर क्या है, ये भी एमपी है, तो बलरामपुर नौ। तो मध्य प्रदेश जो है ये छत्तीसगढ़ के कुल नौ जिलों के साथ सीमा साझा करता है। ठीक है, कुल नौ जिलों के साथ सीमा साझा करता है। अगर हम इधर उड़ीसा की बात करें तो देखिए यहां से हमने सीधा लाइन खींचा था, ऊपर तरफ झारखंड, नीचे तरफ उड़ीसा, तो यहां जो आपका जशपुर है ये भी सीमा साझा कर रहा है। जशपुर एक, रायगढ़ दो, सारंगढ़ बिलाईगढ़ तीन, महासमुंद चार, गरियाबंद पांच। देखिए मैंने आपको बताया था कर्व काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पर अगर आप देखेंगे थोड़ा सा जूम करके तो देखिए ये वाला जो हिस्सा है ये धमतरी, धमतरी भी उड़ीसा के साथ सीमा साझा कर रहा है। ठीक है, इसलिए मैंने आपको बोला था कि इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। तो देखिए ये जो आपका धमतरी है, धमतरी भी आपका सीमा साझा करता है उड़ीसा के साथ। दे, तो देखिए जशपुर एक, रायगढ़ दो, सारंगढ़ बिलाईगढ़ तीन, महासमुंद चार, गरियाबंद पांच, धमतरी छह, कोंडागांव सात, बस्तर आठ, सुकमा नौ। तो उड़ीसा जो है ये भी नौ जिलों के साथ सीमा साझा करता है। ठीक, तो मध्य प्रदेश और आपका उड़ीसा दोनों के दोनों नौ जिला के साथ सीमा साझा करेंगे। ऊपर है आपका झारखंड, तो झारखंड देखिए यहां से यूपी की सीमा लग रही है, यह है झारखंड, तो आपका बलरामपुर एक और जशपुर दो, तो दो जिला के साथ सीमा साझा करता है आपका झारखंड। ठीक, हम बात कर रहे हैं अब आपका महाराष्ट्र का। तो देखिए हमने राजनांदगांव सीधा लाइन खींचा था, तो राजनांदगांव एक, मोहिला मानपुर अंबागढ़ चौकी दो, कांकेर तीन, नारायणपुर चार और बीजापुर पांच। तो पांच जिलों के साथ सीमा साझा करेगा, पांच जिलों के साथ सीमा साझा करेगा आपका महाराष्ट्र। तेलंगाना को देखिए तो तेलंगाना जो है बीजापुर एक और आपका सुकमा दो, दो जिला के साथ सीमा साझा करता है आपका तेलंगाना। जबकि आंध्र प्रदेश जो है सुकमा के साथ सीमा साझा करता है मात्र एक जिला के साथ। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो इसमें देख लीजिए आपका मध्य प्रदेश, यहां पे खैरागढ़ बनने के बाद मध्य प्रदेश जो है ये भी नौ जिलों के साथ सीमा साझा कर रहा है, और इधर है आपका उड़ीसा, ये भी आपके नौ जिलों के साथ सीमा साझा कर रहा है, ठीक। तो इस पर थोड़ा सा अच्छे से ध्यान दीजिएगा। अब थोड़ा सा हम जो है आपका दिशा संबंधित प्रश्न देख लेते हैं। दिशाओं से प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, ठीक है। तो देखिए एग्जाम में जो है थोड़ा सा दिशा आधारित प्रश्न ही पूछे जाते हैं। तो दिशा आधारित प्रश्न देखिए ये है आपका, कभी मैप बनाएंगे ना तो मैप के कॉर्नर में हमेशा ये डायरेक्शन वाला सिंबल हमेशा बना लीजिएगा, नॉर्थ साउथ ईस्ट और ये है आपका वेस्ट, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, ठीक। अब देखिए ये जो आपका उड़ीसा जो है, उड़ीसा छत्तीसगढ़ के पूर्व दिशा में स्थित है, ठीक है, छत्तीसगढ़ के पूर्व दिशा में स्थित है। छत्तीसगढ़ के पश्चिम दिशा में स्थित है आपका महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ के पश्चिम दिशा में स्थित है आपका महाराष्ट्र। जबकि उत्तर दिशा में, उत्तर दिशा में स्थित है आपका उत्तर प्रदेश, और नीचे दक्षिण दिशा में स्थित है आपका आंध्र प्रदेश, दक्षिण दिशा में स्थित है आंध्र प्रदेश, ठीक। अब देखिए ये जो झारखंड है, झारखंड छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ के आपके नॉर्थ ईस्ट साइड यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है, उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है। जबकि ये जो आपका मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के, ध्यान समझते हुए चलिएगा, जो हाथ का डायरेक्शन बता रहा हूं उसको देखिए, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के आपके किस दिशा में स्थित है? नॉर्थ वेस्ट यानी कि उत्तर पश्चिम दिशा में, ठीक है, किस दिशा में? उत्तर पश्चिम दिशा में स्थित है, उत्तर पश्चिम। जबकि जो तेलंगाना है, तेलंगाना छत्तीसगढ़ के किस दिशा में स्थित है? तेलंगाना छत्तीसगढ़ के साउथ वेस्ट यानी कि दक्षिण पश्चिम दिशा में स्थित है, ठीक है, दक्षिण पश्चिम दिशा में स्थित है। कई बार मैच द फॉलोइंग में डायरेक्शन से भी प्रश्न पूछा जाता है, ठीक, डायरेक्शन से प्रश्न पूछे जाते हैं। पूर्व में है उड़ीसा, पश्चिम में है महाराष्ट्र, उत्तर में है उत्तर प्रदेश, दक्षिण में है आपका आंध्र आंध्र प्रदेश, उत्तर पूर्व में है आपका झारखंड, आपका दक्षिण पश्चिम सॉरी उत्तर पश्चिम में है आपका मध्य प्रदेश, नीचे दक्षिण पश्चिम में है तेलंगाना, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाता है, थोड़ा ध्यान समझिएगा, थोड़ा सा कंफ्यूजन भी हो रहा होगा तो क्योंकि एक्चुअल जो मैप है वो थोड़ा सा तिरछा बनता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ का अगर आप मैप देखेंगे थोड़ा तिरछा रहता है, तो उससे आपका डायरेक्शन क्लियर हो जाएगा।
ठीक, तो इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब प्रश्न किस प्रकार से घुमाता है, प्रश्न एक साल का प्रश्न पूछा था कि निम्नलिखित में से किस राज्य की उत्तरी सीमा हमारे इस छत्तीसगढ़ राज्य के दक्षिणी सीमा का निर्धारण करती है। प्रश्न कैसे पूछा था, निम्नलिखित में से किस राज्य की उत्तरी सीमा हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के दक्षिणी सीमा का निर्धारण करेगी। तो छत्तीसगढ़ दक्षिणी सीमा क्या है, ये नीचे, तो दक्षिण में कौन सा है, आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश राज्य का उत्तरी सीमा हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के दक्षिणी सीमा का निर्धारण करेगी। उसमें एक ऑप्शन तेलंगाना भी दिया था, लेकिन तेलंगाना आंसर नहीं है, ठीक है, क्योंकि तेलंगाना कहां है, दक्षिण पश्चिम में है। यहां क्या बोल रहा है, किस राज्य की उत्तरी सीमा छत्तीसगढ़ राज्य के दक्षिणी सीमा का निर्धारण कर रही है, तो आंध्र प्रदेश। ऐसा ही प्रश्न और पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से किस राज्य की दक्षिणी सीमा हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के उत्तरी सीमा का निर्धारण करेगी, तो वो क्या होगा, आपका उत्तर प्रदेश। एक साल का प्रश्न बना था कि हमारा जो छत्तीसगढ़ है यह मध्य प्रदेश के किस दिशा में स्थित है। छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश के किस दिशा में स्थित है, तो यह है मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश में आप डायरेक्शन वाला बना लीजिए, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। क्या बोल रहा है कि हमारा जो छत्तीसगढ़ है ये मध्य प्रदेश किस दिशा में स्थित है, इस डायरेक्शन में स्थित है, तो यहां से ये लाइन कर दीजिए। तो हमारा छत्तीसगढ़ किस दिशा में स्थित है, साउथ ईस्ट, दक्षिण पूर्व दिशा में स्थित है। हमारे छत्तीसगढ़ से मध्य प्रदेश किस दिशा में स्थित है, उत्तर पश्चिम। मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ किस दिशा में स्थित है, आपका दक्षिण पूर्व। प्रश्न क्या पूछ रहा है उसको ध्यान दीजिएगा। हमारे छत्तीसगढ़ से झारखंड किस दिशा में स्थित है, उत्तर पूर्व। झारखंड से छत्तीसगढ़ किस दिशा में स्थित होगा, आपका यह होगा दक्षिण पश्चिम में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है। ठीक, तो दिशाओं से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, जैसे कि हमने देखा था भू आवेष्टित राज्य क्या होता है, ऐसे राज्य जिसकी सीमा न तो किसी समुद्र के साथ सीमा साझा करती है और न ही किसी अन्य देश के साथ सीमा साझा करती है, वो कहलाता है आपका भू आवेष्टित राज्य। अब इसे हम डिस्ट्रिक्ट यानी कि जिला के परिप्रेक्ष्य में बात करेंगे। ठीक है, जिला छत्तीसगढ़ के 33 जिले। भू आवेष्टित जिला किसे कहा जाता है? ऐसा जिला जो कि अपने राज्य के सीमावर्ती राज्यों से, अपने राज्य के सीमावर्ती राज्यों से सीमा साझा नहीं करेगा, वो कहलाएगा आपका भू आवेष्टित जिला। सीधे साधे शब्दों में छत्तीसगढ़ के वे जिले जो कि आसपास के जो सीमावर्ती सात जिले हैं उसके साथ सीमा साझा नहीं करते, उन्हें स्पर्श नहीं करते, वो कहलाते हैं भू आवेष्टित जिले। तो ऐसे जिले कौन कौन से हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ठीक है, ऐसे जिले कौन कौन से हैं इसे थोड़ा सा ध्यान दीजिए। जैसे कि दंतेवाड़ा एक, बालोद दो, दुर्ग तीन, बेमेतरा चार, बलौदाबाजार पांच, रायपुर छह, जांजगीर चांपा सात, कोरबा आठ, बिलासपुर नौ, सरगुजा दस, ठीक है, सरगुजा दस, एक और कोई रह गया, सक्ती ग्यारह, जो नया जिला बना सक्ती। तो छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में आपके भू आवेष्टित जिले, भू आवेष्टित, भू आवेष्टित जिला कितने हैं? ऐसे जिले जो कि आसपास के सीमावर्ती राज्यों के साथ सीमा साझा नहीं करेंगे, ऐसे जिलों की संख्या है ग्यारह, ठीक है। अब प्रश्न पूछा जाता है कि कितने जिले आसपास के सीमावर्ती राज्यों की सीमा को स्पर्श करते हैं? तो देखिए छत्तीसगढ़ में जिलों की संख्या कितनी है? तैंतीस, ठीक है, खैरागढ़ को लेकर के तैंतीस जिले जो जो छत्तीसगढ़ में ये आपके टोटल जिलों की संख्या है, ठीक है, जिसमें से ग्यारह जिले क्या है आपके भू आवेष्टित है। भू आवेष्टित का मतलब लैंडलॉक्ड, ठीक, भू आवेष्टित जिले हैं। तो बचे कितने? माइनस कर दीजिए बाईस। तो बाईस जिले ऐसे हैं जो कि अंतरराज्यीय सीमा बनाएंगे, यानी कि सीमा स्पर्श करेंगे आपके बाकी के राज्यों से, ठीक है। गिनना चाहे तो गिन सकते हैं, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी एक, ठीक है, देखिए ये मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी एक, राजनांदगांव खैरागढ़ तीन, कवर्धा चार, मुंगेली पांच, गोरेला पेंड्रा मरवाही छह, मनेन्द्रगढ़ सात, कोरिया आठ, सूरजपुर नौ, बलरामपुर दस, जशपुर ग्यारह, रायगढ़ बारह, सारंगढ़ तेरह, महासमुंद चौदह, गरियाबंद पंद्रह, धमतरी सोलह, कोंडागांव सत्रह, बस्तर अठारह, सुकमा उन्नीस, बीजापुर बीस, नारायणपुर इक्कीस, कांकेर बाईस। तो बाईस जिले ऐसे जो सीमा साझा कर रहे हैं, बाकी जो क्या है ये लैंडलॉक्ड है, यानी कि भू आवेष्टित है। ग्यारह जिले भू आवेष्टित है, ठीक है। तो ये है थोड़े से बेसिक क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैप को थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है, ठीक है। ये मैप को थोड़ा सा छोटा करके बनाया गया ताकि आपको आसपास के राज्यों की सीमा को दर्शाया जा सके, ठीक। अब देखिए कुछ हमारे बेसिक क्वेश्चन छूटे हुए थे, उस पर हम चर्चा कर लेते। जैसे कि छत्तीसगढ़ में भू आवेष्टित जिलों की संख्या कितनी है? ये है आपकी ग्यारह। अंतरराज्यीय सीमा स्पर्श करने वाले जिलों की संख्या कितनी है? बाईस। तो टोटल जिलों की संख्या छत्तीसगढ़ में कितनी है? तैंतीस। दोनों को ऐड करेंगे तो ठीक। अब देखिए कुछ जो आपके एंड में कुछ हमारे क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए है। सबसे बड़ा राज्य, सबसे बड़ा राज्य यानी कि सीमावर्ती जिलों से संबंधित फैक्ट, छत्तीसगढ़ के साथ सीमा स्पर्श करने वाला सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो अभी हमने देखा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश। पहले नंबर पर आता है राजस्थान, दूसरे पे आता है मध्य प्रदेश, तीसरे में आता है महाराष्ट्र। तो राजस्थान के साथ तो सीमा नहीं बना रहा, बचा क्या? मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। तो मध्य प्रदेश जो है आपका सबसे बड़ा, और सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा है आपका झारखंड, ठीक है। तो मध्य प्रदेश क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य झारखंड क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा राज्य। सर्वाधिक जिलों के साथ सीमा बनाने वाला, ठीक है, सर्वाधिक जिलों के साथ सीमा बनाने वाला आपका राज्य कौन सा है? सर्वाधिक जिलों के साथ सीमा बनाने वाला राज्य यह है आपका मध्य प्रदेश और है आपका उड़ीसा। हमने देखा मध्य प्रदेश और उड़ीसा दोनों के दोनों नौ नौ जिला के साथ सीमा बना रहे हैं। ठीक, ऑप्शन में से दोनों में से कोई एक होगा, टिक कर देंगे। सबसे लंबी सीमा छत्तीसगढ़ के साथ सबसे लंबी सीमा कौन बना रहा है? छत्तीसगढ़ के साथ सबसे लंबी सीमा बना रहा है आपका उड़ीसा। और सबसे छोटी सीमा कौन बना रहा है? सबसे छोटी सीमा बनाने वाला राज्य है आपका आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो सबसे लंबी सीमा बना रहा है उड़ीसा और सबसे छोटी सीमा बना रहा है आपका आंध्र प्रदेश। ठीक, नेक्स्ट यहां पर आएगा आपका तीन। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, तीन राज्यों के राज्यों की सीमा स्पर्श करने वाले जिले कौन से हैं? छत्तीसगढ़ के ऐसे जिले जो कि एक साथ तीन राज्यों के साथ सीमा साझा करते हैं, कौन से हैं? ध्यान दें। एक है आपका यहां पर है बलरामपुर। ठीक है, बलरामपुर जो है ये यहां पर आपकी इसकी सीमा लग रही है एमपी बॉर्डर से, ये लग रही है यूपी बॉर्डर से, और यहां पर लग रही है आपके झारखंड बॉर्डर से। तो तीन राज्यों की सीमा को स्पर्श कर रहा है कौन? बलरामपुर। और दूसरा है आपका सुकमा। सुकमा जिसकी सीमा स्पर्श कर रही है इधर उड़ीसा से, यहां से स्पर्श कर रहा है आंध्र प्रदेश, और इधर से स्पर्श कर रहा है तेलंगाना से। तो दो आपके, सॉरी ध्यान दीजिएगा, दो जिले हैं, कौन कौन सा? एक है आपका बलरामपुर, बलरामपुर, और दूसरा है, दूसरा है आपका सुकमा, सुकमा। ठीक है, सुकमा की सीमा किससे किससे स्पर्श हो रही है? उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और आपका तेलंगाना। जबकि बलरामपुर की जो सीमा है ये स्पर्श हो रही है एमपी, यूपी और आपका झारखंड। तो तीन राज्यों के साथ सीमा स्पर्श करने वाले जिले कौन कौन से है? दो है, कौन कौन सा? बलरामपुर और सुकमा। ठीक, कौन सा जिला सर्वाधिक जिलों के साथ सीमा साझा करता है? यानी कि छत्तीसगढ़ का ऐसा कौन सा जिला है जो अपने आसपास के जिलों के साथ सीमा साझा करता है, यह पूछ रहा है। तो ध्यान दीजिएगा, देखिए यहां पर जो है, यहां पर मौजूद है आपका बलौदा बाजार। ठीक है, बलौदा बाजार, थोड़ा ध्यान समझिएगा, वैसे हौच-पौच हो गया है लेकिन फिर भी थोड़ा सा ध्यान समझने की कोशिश कीजिए। देखिए इसको हम नेक्स्ट क्लास में भी देखेंगे, या तो ये आपका जो बलौदा बाजार है, बलौदा बाजार की सीमा देखिए यहां पर है बेमेतरा एक, इसको और जूम कर देता हूं। ठीक है, यहां पर है बेमेतरा एक, बेमेतरा मुंगेली दो, बिलासपुर तीन, जांजगीर चांपा चार, जांजगीर चांपा इधर आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़ पांच, महासमुंद छह, रायपुर सात। ठीक है, शक्ति के साथ सीमा साझा नहीं करता। तो बलौदा बाजार जो है ये सात जिलों के साथ सीमा साझा करता है। ठीक है, सर्वाधिक जिलों के साथ सीमा साझा करता है। ठीक है, छत्तीसगढ़ का कौन सा जिला सर्वाधिक जिलों के साथ सीमा साझा करता है? तो ये कौन सा है? ये है आपका बलौदा बाजार, बलौदा बाजार, बलौदा बाजार, ठीक है, किसके साथ कर रहा है? रायपुर, सारंगढ़, बिलाईगढ़, मुंगेली, बिलासपुर, जांजगीर चांपा, ठीक है, एक दो तीन चार पांच, जांजगीर चांपा, महासमुंद छह और एक बेमेतरा, ठीक है, बेमेतरा आपका सात, ठीक, इंपॉर्टेंट है। इससे रैंडम प्रश्न भी बनते हैं, रैंडम क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ध्यान दीजिएगा। आपसे क्या बोल देगा एग्जाम में पूछ सकता है कि यहां पे जो आपके छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है, रायपुर की सीमा निम्न में से किस एक जिले की सीमा के साथ सीमा साझा नहीं करती, या फिर पूछ देगा दंतेवाड़ा की सीमा निम्न में से किस एक जिले के साथ सीमा साझा नहीं करती। ऑप्शन दे देगा आपका सुकमा दे देगा, बस्तर दे देगा, बीजापुर दे देगा और इधर आपका नारायणपुर दे देगा, ठीक है। तो नारायणपुर के साथ सीमा साझा नहीं करा तो रैंडम कुछ भी पूछ सकता है, तो आपको उसके लिए प्रिपेयर रहना है, ठीक है। एकदम फटाफट आपका मैप का प्रैक्टिस होना चाहिए, क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक। अब देखिए एक प्रश्न और है कि छत्तीसगढ़ के कितने ऐसे जिले हैं जो कि दो राज्यों के साथ सीमा साझा करते हैं, ठीक है, दो राज्यों के साथ, दो राज्यों के साथ सीमा सीमा साझा करने वाले जिले कौन कौन से हैं? कम से देखिए दो राज्यों के साथ सीमा साझा करने वाले जिले, तो दो राज्यों के साथ कौन कर रहा है? एक आपका जो जशपुर है, जशपुर देखिए, जशपुर और आपका यहां पर है ये जो आपका जशपुर है ये इधर झारखंड और उड़ीसा के साथ, ठीक। यहां पर है आपका बीजापुर, बीजापुर इस तरफ तेलंगाना और इस तरफ है आपका किसके साथ, इस तरफ है आपका महाराष्ट्र के साथ, ठीक। यहां पर है आपका राजनांदगांव, राजनांदगांव ऊपर तरफ मध्य प्रदेश और नीचे तरफ महाराष्ट्र के साथ, ठीक। तो ऐसे जिले कितने हैं? तीन जिले हैं। कौन कौन सा? एक है आपका बीजापुर, दूसरा है जशपुर और तीसरा है आपका राजनांदगांव, ठीक। दो राज्यों के साथ सीमा साझा करने वाले तीन जिले, तीन राज्यों के साथ सीमा साझा करने वाले दो जिले, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना, ठीक। अब देखिए एक प्रश्न पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ का ऐसा कौन सा जिला है जो सबसे कम अंतरराज्यीय सीमा बनाता है, ठीक है, सबसे कम अंतरराज्यीय सीमा बनाता है। तो यहां पर ध्यान से समझिएगा, यह है आपका धमतरी, ठीक है, यह है धमतरी, और धमतरी केवल इतना एकदम छोटा सा जो है ये उड़ीसा के साथ सीमा बनाता है, ठीक है, उड़ीसा के साथ सीमा बनाता है। इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान देना है, ठीक है।
तो प्रश्न पूछा जाएगा कि ऐसा कौन सा छत्तीसगढ़ का जिला है, छत्तीसगढ़ का जिला जो कि सबसे कम, सबसे कम अंतरराज्यीय, अंतरराज्यीय सीमा बनाता है, तो वो है आपका धमतरी। आया हुआ प्रश्न है, ठीक है, एकदम छोटा सा सीमा स्पर्श करता है, अभी आपको मैंने जूम करके दिखाया, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन के प्रैक्टिस आपसे होने चाहिए। और अगर प्रश्न घुमाना हुआ, देखिए आपको कंफ्यूज करना मेरा उद्देश्य नहीं है, लेकिन फिर भी जो बता रहा हूं उसको ध्यान दीजिएगा। प्रश्न पूछ दिया कि वर्ड को समझिएगा, कम से कम दो राज्यों की सीमा स्पर्श करने वाले जिले। अब यहां पर अगर आप ध्यान देंगे तो इसमें एक जो वर्ड है कम से कम दो राज्यों की सीमा स्पर्श करने वाले हैं। तो देखिए दो राज्यों की सीमा स्पर्श कौन कौन से कर रहे हैं, बीजापुर, जशपुर, राजनांदगांव, ये दो तो कर ही रहे हैं। लेकिन यहां वर्ड हो क्या हो गया, कम से कम, कम से कम। तो देखिए यहां पर जो आपके बलरामपुर और सुकमा है, ये तो तीन जिला की सीमा स्पर्श कर रहे हैं, लेकिन ये दो की भी तो सीमा स्पर्श कर रहे हैं। तो कम से कम दो जिला की सीमा स्पर्श करने वाले जिलों की संख्या कितनी हो जाएगी, पांच, क्योंकि यहां पे वर्ड आ गया आपका कम से कम, ठीक है। कम से कम जो है आपके दो राज्यों की, यहां जिला बोल रहा हूं, कम से कम दो राज्यों की सीमा स्पर्श करने वाला जिला, ये जो है, ये देखिए, ये तो आपके, ये जो बीजापुर, जशपुर और राजनांदगांव जो है, ये दो राज्यों की सीमा स्पर्श कर रहे हैं, उनका नाम तो आएगा ही इसमें, ठीक है, ये तीनों का जो नाम है ये तो आएगा ही इसमें। लेकिन यहां क्या बोल रहा है, कम से कम। तो जो बलरामपुर है ये कितना है, दो तो कर ही रहे हैं, प्लस एक और कर रहा है, तो कम से कम ये भी तो दो की सीमा स्पर्श कर रहा है, तो ये भी इसमें काउंट होंगे, तो टोटल हो जाएगा पांच। अगर केवल दो राज्यों की सीमा स्पर्श करने वाला बोल रहा है तो ये तीन आएंगे, केवल तीन राज्यों की सीमा स्पर्श करने वाले तो आपका आएगा बलरामपुर और सुकमा, लेकिन कम से कम दो राज्यों की सीमा स्पर्श करने वाले आता है तो टोटल हो जाएगा पांच, ये तीन और ये दो, ठीक है। तो इस प्रकार से जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी देखेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, ठीक।